नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, लगातार मई और जून के important most selected current affairs के प्रश्नों का जो हम रिवीजन कर रहे हैं उसका भाग चार यहाँ पे हम अपलोड करने जा रहे हैं। भाग चार में आज हम कुछ और बेहतरीन जो एमसीक्यूज बन सकते हैं मई और जून के, उनको हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी तक के पिछले तीन पार्ट अगर आपने नहीं देखे तो उनको प्लीज़ जाकर देख लीजिएगा। और इन ये जो तीन पार्ट आपके हैं मिक्स वाली जो प्लेलिस्ट मैंने बनाई उसमें तीनों पार्ट आपको मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेनली आज सभी प्रश्न आपको मिलेंगे और जून मई महीने के करंट अफेयर्स के। तो यहाँ पे पहला पहला प्रश्न आपके सामने है। यहाँ पे पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत का क्या स्थान है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022 में इंडिया का रैंक आपको बताना है क्या है। तो बहुत ही खराब प्रदर्शन रहा इस बार भारत का। भारत सबसे निचले पायदान पे था इस वर्ष पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में। तो 100 जो है 80 रैंक थी इंडिया की। यहाँ पे ऑप्शन सभी गलत दिए गए, यहाँ पे 180 रैंक थी जो है इंडिया की। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंडिया जो है सबसे निचले पायदान पे था इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022 में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और इस इंडेक्स में पहले नंबर पे आपको मिलेगा डेनमार्क, जो था आपका पहले नंबर पे था, डेनमार्क पहले नंबर पे। सेकंड पे आपका था यूनाइटेड किंगडम, किंगडम यानी कि यूके था, और थर्ड पे आपका था फिनलैंड था। इस पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत की स्थिति बहुत ही नाजुक थी, बहुत ही खराब थी। भारत जो है निचले पायदान पे एकदम चला गया 180 में। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पिक्चर में। और 2022 का यह इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स है और इसमें जो है इंडिया की रैंक है 180वीं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इंडिया का रैंक तथा टॉप फाइव कंट्री जो मैंने आपको बताया, डेनमार्क प्रथम स्थान पे है, यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम दूसरे स्थान पे है, फिनलैंड तीसरे स्थान पे है, माल्टा चौथे पे है और पाँचवें पर स्वीडन आपको मिलेगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में आपको पता होगा फूड सेफ्टी इंडेक्स जारी किए गए थे। और चौ ये आपके कौन से नंबर के फूड सेफ्टी इंडेक्स था? तो ये चौथा चौथा जो है फूड सेफ्टी इंडेक्स यह था, यानी कि खाद्य सुरक्षा सूचकांक था राज्य वाला यह। तो इसमें बताना है कि आपको कौन सा राज्य शीर्ष पे था, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स आप याद कर लीजिएगा, इसमें जो है तमिलनाडु टॉप पे था, आप इसे याद कर लीजिएगा। ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। कैटेगरी वाइज अगर हम बात करें और बड़े राज्यों की, छोटे राज्यों की, यूनियन टेरिटरी की, तो आप इस कैटेगरी वाइज भी आप देख लीजिए। लार्जर स्टेट यानी कि बड़े राज्यों में जो है आपका तमिलनाडु प्रथम स्थान पे था। इसके बाद छोटे राज्यों में यानी कि स्मॉल स्टेट में आपका गोवा प्रथम स्थान पे था, और यूनियन टेरिटरी में यानी कि आपके केंद्र शासित प्रदेशों में जम्मू कश्मीर प्रथम स्थान पे था चौथे स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद उत्तर प्रदेश की क्या रैंकिंग इसमें थी, तो उत्तर प्रदेश आपका आठवें स्थान पे था स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स जो 2022 का इस वर्ष जारी किया गया, इसके बारे में आपको याद रखना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपका जो स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स है इसमें तमिलनाडु ने टॉप किया है बड़े राज्यों में, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद उत्तर प्रदेश की रैंकिंग आप देख पा रहे हैं, आठवें स्थान पे आपका उत्तर प्रदेश है, तो इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, हाल ही में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा किस देश में स्टार्टअप ब्रिज का शुभारंभ किया गया था? इंपॉर्टेंट है। तो हमारे उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के द्वारा जो है किस देश में स्टार्टअप ब्रिज का शुभारंभ किया गया था जून के महीने में? तो कतर के साथ। कतर के साथ जो है हमने स्टार्टअप ब्रिज की शुरुआत की है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, यानी कि कतर के साथ। ऑप्शन आपका जो बी वाला दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा, इसको आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। कतर के साथ हम एक युद्ध अभ्यास भी करते हैं, जायर अल बहार। जायर अल बहार जो युद्ध अभ्यास है इंडिया और कतर के मध्य होता है, तथा 2022 का जो फीफा का वर्ल्ड कप होगा यह कतर में ही खेला जाएगा। आपका आईफा अवार्ड्स 2022 का जो आयोजन कहाँ पर किया गया था पूछा जा रहा है आपसे, इंपॉर्टेंट है। तो international Indian film academy awards, जिसको हम आईफा अवार्ड्स के नाम से भी जानते हैं, तो 2022 में इसका आयोजन किया गया अबू धाबी में। ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही है, अबू धाबी में इसका आयोजन किया गया था। तो लोकेशन आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछी जा सकती है। तो अबू अबू धाबी में इसका आयोजन किया गया था। इसके बाद प्रमुख पुरस्कारों को आइए देख लेते हैं। बस चार कैटेगरी आप याद रखिएगा, चार कैटेगरी बस आप याद कर लेंगे तो इतना ही इंपॉर्टेंट आपके लिए है। तो आईफा अवार्ड्स 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब दिया गया आपका विक्की कौशल को सरदार उधम सिंह पिक्चर के लिए, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का खिताब दिया गया कृति मेनन को मूवी मिमी के लिए। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का खिताब दिया गया विष्णुवर्धन को मूवी शेरशाह के लिए, और सर्वश्रेष्ठ फिल्म का खिताब दिया गया शेरशाह को। तो ये कम से कम चार कैटेगरी तो आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछी जा सकती है। तो ये चार कैटेगरी आप आईफा अवार्ड्स की याद रखिएगा, तथा 2022 में आईफा अवार्ड्स का जो आयोजन है किया गया अबू धाबी में। अगला प्रश्न आपके सामने है, बाल टॉप्स निम्न में से किस संगठन का एक वार्षिक सैन्य अभ्यास है? इंपॉर्टेंट है। तो बाल टॉप्स यह किस सरकारी संगठन का एक वार्षिक सैन्य अभ्यास है? तो यह नाटो का एक वार्षिक सैन्य अभ्यास है। ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे है बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसका जो आयोजन था इस वर्ष किया गया स्वीडन में, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में स्ट्रीट चाइल्ड की मदद करने के लिए किसके द्वारा C I S S application को लॉन्च किया, यानी कि जो स्ट्रीट चाइल्ड हैं, बच्चे हैं, उनकी सहायता करने के लिए यह जो एप्लीकेशन है किसके द्वारा लॉन्च की गई है आपको बताना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो इस एप्लीकेशन को किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग के द्वारा जो है स्ट्रीट चाइल्ड की मदद करने के लिए जो है सिस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया। S C I double S यह जो एप्लीकेशन है इसको राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग। यहाँ पे अधिकार बीच में मिस छूट गया है तो अधिकार को आप ऐड कर लीजिएगा। तो राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के द्वारा जो है इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। इसके बाद हाल ही में राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि national highway authority of India के द्वारा 105 घंटे में कितने किलोमीटर की सड़क का निर्माण करके गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया था हाल ही में? तो हाल ही में एन एच ए आई के द्वारा यानी कि भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के द्वारा 105 घंटे में 75 किलोमीटर सड़क का निर्माण करके जो है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, 105 घंटे में 75 किलोमीटर तक की जो है सड़क बनाई गई एन एच ए आई के द्वारा, national highways authority of India के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसकी उपाध्यक्ष वर्तमान में कौन है? तो एन एच ए आई के उपाध्यक्ष हैं अलका उपाध्याय। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। तथा यह सड़क कहाँ से कहाँ तक बनाई गई? तो अमरावती से अकोला तक, अमरावती, अमरावती से महाराष्ट्र के अकोला तक जो है यह सड़क बनाई गई है। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। हाल ही में आवाजी, आवाजी समझौता भारत और किस देश के मध्य हुआ है, आपसे पूछा जा रहा है। आवाजी एग्रीमेंट, आवाजी समझौता भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य हुआ है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। यह एक प्रकार का वाटर सिक्योरिटी इनिशिएटिव है। इसका पूरा नाम ही इस, इसका पूरा नाम ही India Australia India water security initiative है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, India Australia India water security initiative इसका पूरा नाम है। तो इसके बारे में आपको याद रखना, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में अंकटाड के द्वारा प्रकाशित विश्व निवेश रिपोर्ट में एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का क्या स्थान है? यानी कि एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का क्या स्थान है, हाल की रिपोर्ट में जो 2022 में यह रिपोर्ट प्रकाशित की है अंकटाड की। तो एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का क्या स्थान है? तो आप याद कर लीजिएगा, एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का स्थान है सातवां। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, अंकटाड के द्वारा यह रिपोर्ट प्रकाशित की गई है 2022 में तथा इस, इसके अनुसार जो विश्व निवेश रिपोर्ट है इसमें जो है एफडीआई प्रवाह के मामले में भारत का स्थान सातवां है। पहले स्थान पर आपको मिलेगा कौन सा देश, तो पहले स्थान पर आपको मिलेगा यूएसए, फिर मिलेगा आपको चाइना, फिर मिलेगा हांगकांग। यानी कि सबसे ज़्यादा एफ एफडीआई प्रवाह था यूएसए में, सेकंड नंबर पे चाइना था, थर्ड नंबर पे आपका हांगकांग था और भारत का स्थान था सातवां। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद यह 2021 का डेटा यहाँ पे दिया गया, 2021 का यह डेटा है, लेकिन यह रिपोर्ट जो आपकी है 2022 में आई है, तो डेटा इसमें आपका 2021 का ही है, तो इसको आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किस शहर में और Indian National Space Promotion and Authorisation Centre का मुख्यालय स्थापित किया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो Indian National Space Promotion and Authorisation Centre का जो मुख्यालय है कहाँ पर स्थापित किया गया, खोला गया है? तो आपका यह खोला गया है अहमदाबाद में। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, अहमदाबाद में इस मुख्यालय को स्थापित किया गया। इसको हम बोलते हैं इन स्पेस, शॉर्ट फॉर्म में इसको इन स्पेस कहा जाता है। इसका मुख्यालय अहमदाबाद में खोला गया है। एक करंट अफेयर्स आपका यहाँ पे छूट गया, मैं आपको उर्ली बता देता हूँ। हाल ही में 2023 के लिए क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग आई थी। इस रैंकिंग के अनुसार भारत का जो सबसे सर्वश्रेष्ठ कॉलेज वो था इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, जो बेंगलोर वाला है, I I S C, I I S C Bangalore जो है भारत का सबसे टॉप कॉलेज था इस रैंकिंग के हिसाब से। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 के हिसाब से जो सबसे बेस्ट है संस्थान भारत का वो कौन सा है? तो वह है आई I S C Bangalore. तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसकी ओवरऑल रैंकिंग की बात करें पूरे विश्व में इसकी क्या रैंक है, तो पूरे विश्व में इसकी रैंक 155वीं है, लेकिन भारत में यह प्रथम स्थान पे है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स 2023 में भारत का सबसे शीर्ष संस्थान कौन सा है? तो Indian Institute of Science Bangalore है, आई I S C Bangalore है। इसकी ओवरऑल पूरे विश्व में रैंकिंग है 155वीं। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है और चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड 2022 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? इंपॉर्टेंट प्रश्न, 100% एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है। तो आपका जो चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड है 2022 का, इसका आयोजन आपका हाल ही में शुरू होने वाला है, लगभग एक हफ्ते में शुरू हो जाएगा। तो इसका आयोजन इस वर्ष किया जा रहा है तमिलनाडु में। ऑप्शन आपका जो बी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा, तमिलनाडु में इसका आयोजन किया जा रहा है। तथा भारत में पहली बार, भारत में पहली बार शतरंज ओलंपियाड का आयोजन किया जा रहा है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तथा <clears throat> इस का शुभंकर क्या है आपसे पूछा जा सकता है। तो इसका लोगो और शुभंकर, मतलब इसका शुभंकर का नाम क्या आपसे पूछा जा सकता है। तो चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड 2022 के और शुभंकर का नाम है थम्बी। क्या है? तो थम्बी जो है यह शुभंकर है इस ओलंपियाड का, शतरंज ओलंपियाड का। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तमिल में थाम्बी का मतलब होता है छोटा भाई, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और जानवरों के लिए भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का क्या नाम है? तो जानवरों के लिए भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम है एनोकोवैक्स। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। इसको बनाया किसके द्वारा गया है? <clears throat> तो हरियाणा में एक संस्थान है I C A R national centre of equines, इसी के द्वारा जो है इसको बनाया गया है। और इस कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम है एनोकोवैक्स तथा यह जानवरों के लिए पहली स्वदेशी वैक्सीन है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और हाल ही में मनरेगा, मनरेगा के लोका, लोकपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट है, इनका कार्यकाल दो वर्ष का होगा। तो मनरेगा यानी कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के लोकपाल नियुक्त किए गए हैं एन जे ओझा। आप याद कर लीजिएगा, एन जे ओझा जो हैं ये लोकपाल नियुक्त किए गए हैं मनरेगा के। तो ऑप्शन आपका जो ए वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा यह जो मनरेगा है किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत आता है। हाल ही में यूनाइटेड नेशन ग्लोबल कॉम्पैक्ट, आप याद कर लीजिएगा, हाल ही में यूनाइटेड नेशंस ग्लोबल कॉम्पैक्ट के द्वारा जल प्रबंधन के लिए global sustainable development goal pioneer किसे दिया गया है? इंपॉर्टेंट से भी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका है यह है। तो जल प्रबंधन के लिए आप याद कर लीजिएगा, जल प्रबंधन के लिए global sustainable development goal pioneer किसे दिया गया है? तो यह दिया गया है रामकृष्ण मुकावली को। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, बस इनका नाम आप याद कर लीजिएगा, global sustainable development goal pioneer दिया गया है रामकृष्ण मुकावली को। इसके बारे में आपको याद रखना है किसके द्वारा दिया गया है, तो यूनाइटेड नेशन ग्लोबल कॉम्पैक्ट के द्वारा दिया गया है। यह जो आपके एस डी जी गोल्स हैं इनसे बार बार एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, तो कम से कम स्टार्टिंग के आठ से नौ गोल तो आप याद ही कर लीजिएगा। यहाँ पे मैंने अपलोड किया हुआ है एस डी जी गोल्स क्या क्या हमारे हैं। टोटल आपके सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, जिनमें से पहला आपका है पावर्टी है, नो पावर्टी, दूसरा है जीरो हंगर, तीसरा आपका है गुड हेल्थ एंड वेलनेस, चौथा आपका है क्वालिटी एजुकेशन, पांचवा आपका है जेंडर इक्वलिटी और छठे पे आपका आता है क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। सातवें पे आपका आता है अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी आता है सातवें नंबर पे। इसके बाद decent work and economic growth आपका आठवें नंबर पे आता है। तो कम से कम आप स्टार्टिंग के सात से आठ तो याद ही रखिएगा। इसको आप एक बार वीडियो को पॉज करके इत्मीनान से पढ़ लीजिएगा कि किस नंबर पे कौन सा गोल आता है। ये एग्जाम में, पिछले एग्जाम में देखा जा रहा है कि यह पूछा जा रहा है, तो इसको कम से कम याद कर लीजिएगा। स्टार्टिंग के कम से कम आप सात तक आप याद कर लीजिए, एकदम रट जाइए इसको सात तक का। पहला नो पॉवर्टी, दूसरा जीरो हंगर, तीसरा good health and well being हो जाएगा, चौथा क्वालिटी एजुकेशन हो जाएगा, पांचवा जेंडर इक्वलिटी हो जाएगा, इसके बाद छठा आपका क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन हो जाएगा और सातवां आपका अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी हो जाएगा। तो कम से कम इतना आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। इसके बाद अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं।
हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा संत तुकाराम शिला मंदिर का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? संत तुकाराम शिला मंदिर का जो उद्घाटन है कहाँ पर किया गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आपका यह है। तो संत तुरा तुकाराम शिला मंदिर का जो उद्घाटन है कहाँ पर किया गया था? तो इस मंदिर का उद्घाटन किया गया था आपका महाराष्ट्र के देहू में। कहाँ? तो महाराष्ट्र में एक जगह है देहू, तो आप याद कर लीजिएगा महाराष्ट्र के देहू में इस मंदिर का उद्घाटन किया गया था, जिसका नाम है संत तुकाराम शिला मंदिर। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, महाराष्ट्र के देहू में। हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा किस राज्य में राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय धरोहर का उद्घाटन किया गया है? तो राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय धरोहर का जो उद्घाटन है कहाँ पर किया गया है? गोवा में किया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, गोवा में। अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में सुरक्षा मित्र योजना यह एक प्रकार की वाहन निगरानी प्रणाली है, तो आपको बताना है कि यह किस राज्य में चालू की गई है सुरक्षा मित्र योजना। तो इसको चालू किया गया है केरल में। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, केरल में। हाल ही में उन्नीसवें सांगरी उन्नीसवें सांगरी ला डायलॉग को जो है किस देश में आयोजन किया गया, इसका आपसे पूछा जा रहा है। तो उन्नीसवें सांगरी ला डायलॉग का जो आयोजन है किस देश में किया गया था? तो इसका जो आयोजन है सिंगापुर में किया गया। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा, सिंगापुर में उन्नीसवें सांगरी ला डायलॉग का आयोजन किया गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। तथा सिंगापुर में ही वर्ल्ड सिटीज सम्मेलन का भी आयोजन किया गया था। हाल ही में दो पुस्तकें लॉन्च की गई थी, लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिकन एथिक। इन दो पुस्तकों में किसके भाषण को सम्मिलित किया गया, किसके स्पीच को सम्मिलित किया गया आपसे पूछा जा रहा है, यानी कि किसके स्पीच का संग्रह है ये दोनों पुस्तकें, लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिकन एथिक। तो किसके भाषणों का संग्रह, किसके स्पीच का संग्रह है? तो रामनाथ कोविंद जी के, हमारे पूर्व राष्ट्रपति जी रामनाथ कोविंद अब हमारे राष्ट्रपति बन गई हैं द्रौपदी मुर्मू, तो ये हमारे पूर्व राष्ट्रपति होंगे। तो हमारे पूर्व राष्ट्रपति राम रामनाथ कोविंद के भाषणों का यह संग्रह है लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिकन एथिक। तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी ऑटोमोबाइल कंपनी ने हरियाणा के मानेसर में एशिया का सबसे बड़ा 20 मेगावाट पावर का सोलर प्लांट स्थापित किया? इंपॉर्टेंट है। तो 20 मेगावाट का जो सोलर प्लांट है कहाँ पर स्थापित किया गया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, मतलब किसके द्वारा किया गया है? तो यह हरियाणा के मानेसर में किया गया मारुति सुजुकी के द्वारा। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। मारुति सुजुकी के द्वारा जो है मानेसर में एशिया का सबसे बड़ा 20 मेगावाट सोलर प्लांट, 20 मेगावाट का सोलर प्लांट लगाया गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है।
मारुति सुजुकी। अगला प्रश्न है, हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स को किसने जीता था? तो 2022 में, यानी कि जो हरियाणा के पंचकुला में हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुए थे, इनको जीता है हरियाणा ने। तो ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे है बिल्कुल सही हो जाएगा, आप इसे याद कर लीजिएगा। हरियाणा ने जो है खेलो इंडिया यूथ गेम्स को जीता। टोटल कितने मेडल जीते थे हरियाणा ने, ये भी आपसे पूछा है सर। टोटल बावन मेडल जो है जीतने के बाद, जीतने के साथ ही जो हरियाणा था यह प्रथम स्थान पे था खेलो इंडिया यूथ गेम्स में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। बावन इन्होंने स्वर्ण जीता था, कितना? तो बावन जो है स्वर्ण पदक जो है जीता गया था किसके द्वारा? तो आपके हरियाणा के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना तथा हरियाणा जो है विजेता भी था खेलो इंडिया यूथ गेम्स का। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में किस राज्य ने किसानों के साथ फ्रूट्स सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है? इंपॉर्टेंट है। तो फ्रूट्स सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया गया है कर्नाटक के द्वारा। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। कर्नाटक के किसान, मतलब कर्नाटक ने अपने किसानों के लिए फ्रूट्स सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया, तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। हाल ही में एस आर एस यानी कि सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के द्वारा एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई है। उस रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में जीवन प्रत्याशा सबसे कम है? इंपॉर्टेंट है। तो किस राज्य में जीवन प्रत्याशा सबसे कम है? तो किस राज्य में है? तो छत्तीसगढ़ में जीवन प्रत्याशा सबसे कम है। उसके बाद आता है यूपी का नंबर, यानी कि दूसरे स्थान पर आता है आपका यूपी जीवन प्रत्याशा के मामले, यानी कि सबसे कम दूसरी जो जीवन प्रत्याशा आपको मिलेगी वो मिलेगी यूपी में, और सबसे ज़्यादा यानी कि सबसे कम जो जीवन प्रत्याशा है वो आपको मिलेगी छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ के बाद नंबर आता है यूपी का। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। हाल ही में रबाब फातिमा को यूनाइटेड नेशंस के अंडर सेक्रेटरी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है। तो आपको बताना है कि इनका संबंध किस देश से है। तो रबाब फातिमा का संबंध किस देश से है? तो बांग्लादेश की रहने वाली है। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, बांग्लादेश। अगला प्रश्न है, अग्निपथ योजना का संबंध किससे है? तो आपकी रक्षा से, डिफेंस से संबंधित अग्निपथ योजना। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसकी डेट कम से कम आप याद कर लीजिएगा। इसकी डेट चलिए आप बताइए कमेंट बॉक्स में कि इसकी लॉन्च की डेट क्या थी अग्निपथ योजना की, आपसे पूछी जा सकती है डायरेक्टली, काफ़ी न्यूज़ में यह योजना थी। तो इसकी डेट आप याद कर लीजिएगा और किस एरिया से संबंधित है, किस क्षेत्र से संबंधित है, यह भी आप याद कर लीजिएगा। और कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी हो तो उसको भी आप याद कर लीजिएगा अग्निपथ योजना से रिलेटेड। उम्मीद है कि इससे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, क्योंकि काफ़ी न्यूज़ में यह योजना इसमें मतलब जून के महीने में थी। भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन इकाई किस जगह स्थापित की जाएगी, आपसे पूछा जा रहा है।
तो चौबीस हजार करोड़ रुपए के निवेश से जो है भारत की पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन इकाई का स्था, की स्थापना किया जाएगा। कहाँ पर? हैदराबाद में। ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। टोटल चौबीस हजार करोड़ रुपए के निवेश के साथ भारत की जो पहली डिस्प्ले फैब्रिकेशन इकाई है इसको स्थापित किया जाएगा हैदराबाद में। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, हैदराबाद राइट आंसर है। लेक सावा किस देश में आपसे पूछा जा रहा है, लेक सावा किस देश में है, इंपॉर्टेंट से भी ज़्यादा प्रश्न आपका या ज्योग्राफी के भी सेक्शन में पूछा जा सकता है या करंट के भी सेक्शन में पूछा जा सकता है। तो लेक से लेक सावा यह न्यूज़ में क्यों थी? क्योंकि हाल ही में यह जो है पहली बार सूख गई है। यह जो झील है लेक सावा झील, यह पहली बार सूख गई है, जिस कारण से यह न्यूज में बनी हुई है। तो ज्योग्राफी के सेक्शन में भी यह प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है एमसीक्यूज के फॉर्म में कि किस देश में आपको लेक सावा मिलेगी, तो इसको आप याद कर लीजिएगा, लेक सावा आपको मिलेगी इराक में। तथा यह न्यूज में क्यों थी? क्योंकि हाल ही में यह सदियों में यानी कि पहली बार यह जो झील है वह सूख गई है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इराक में यह मिलेगी। पहली बार Indian European Union security and defence consultations का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो इसका आयोजन आपका किया गया ब्रुसेल्स में। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, ब्रसेल्स में जो है India European Union security and defence consultation का आयोजन किया गया। तो ब्रसेल्स आपका राइट आंसर है, इसको आप याद कर लीजिएगा। ब्रसेल्स में नाटो का हेडक्वार्टर है, इसको आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर भी आपको मिलेगा कहाँ पर? तो ब्रसेल्स में मिलेगा। यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर भी आपको ब्रसेल्स में ही मिलेगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं जो जून के महीने थे, हमको उनको हमने उनको यहाँ पे कवर किया है, रिवाइज किया है उनका। बाकी के अन्य वीडियो भी आपको मिलते रहेंगे डेली, एग्जाम आने तक रिवीजन आपका इसी तरह से होता रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.